दोस्तों, मेरा नाम है कृष्णा और आप देख रहे हैं Telling Tuber. दोस्तों, आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं इंक्रिप्टेड और डिक्रिप्टेड। दोस्तों, ये इंक्रिप्टेड डिक्रिप्टेड जो है, हम फाइल को सेव करने के लिए दूसरे हैकर से या फिर डिजिटल फ्रॉड के ऊपर हम सेव करने के लिए इसको यूज़ करते हैं। इसमें हम लोग एक कमांड के यूज करेंगे जो कि CMD में यूज होगा, जिसको बोलते हैं साइफर। साइफर दोस्तों पांच तरीके से है। हम लोग इसको साइफर को कोई भी फ्रॉड को रोकने के लिए इसको किया जाता है। अगर कोई सेंड करता है दूसरा किसी को फाइल तो उसका बिना परमिशन का वो खोल नहीं सकता है। दूसरा चीज़ है कि अगर मेरा सिस्टम या लैपटॉप में कोई फाइल रखा हुआ है और मेरा जानकारी के बिना कोई अगर उस चीज़ को ले लेता है तो अपने पास अपने सिस्टम में दूसरा सिस्टम पे खुलेगा नहीं। तो आइए हम लोग देखते हैं कि कैसे ये कर सकते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा डेस्कटॉप में कुछ फाइल्स पड़ा हुआ है, तो मैं इसको कुछ फाइल के ऊपर इंक्रिप्टेड करूँगा। तो यहाँ पे मैं राइट क्लिक कर लेता हूँ। राइट क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे न्यू पे जाइए। न्यू में फोल्डर पे हम यहाँ पे फोल्डर जैसे हम क्रिएट करेंगे उसका नाम दे देंगे माई फाइल करके, माई फाइल्स, और ये एंटर करेंगे। इसमें हम कुछ फ़ोटोज़ ले लेंगे। यहाँ पे एक फ़ोटो है और कुछ मेरा जैसे यहाँ पे एक्सेल फाइल है तो हम एक्सेल फाइल ले लेते हैं और इसके बाद कुछ वीडियो ले लेंगे। तो मैं जैसे यहाँ पे माय फोल्डर के अंदर यहाँ पे तीन ठो फाइल लिया हूँ। तो ये तीनों फाइल के ऊपर हम अभी इंक्रिप्टेड करेंगे, यानी कि सिर्फ ये मेरा मेरे सिस्टम में ही चलेगा। अगर कोई दूसरा बंदा इसको कॉपी करके ले लेता है तो वो उसको चला नहीं पाएगा। तो इससे पहले हमें यहाँ पे क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जिस फोल्डर में आपका फाइल है उस फोल्डर के अंदर आपको जाना है और यहाँ पे जो एड्रेस बार है, एड्रेस बार के ऊपर ही आपको यहाँ पे CMD टाइप करना है। CMD हम यहाँ पे इसलिए टाइप कर रहे हैं क्योंकि हम CMD run command से भी लेते ले सकते थे, सर्च करके भी ले सकते थे। तो हम यहाँ पे इसलिए ले रहे हैं ताकि ये डायरेक्ट खुलेगा यहीं पे। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं एंटर कर दिया। करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा यहाँ पे सी यूजर के सी एस डेस्कटॉप और मेरा माई फाइल्स, यानी कि इस फोल्डर के अंदर ही ये अभी डायरेक्ट ओपन हो चुका है। तो यहाँ पे ये जो तीनों फाइलें आप ध्यान से देखते रहिएगा, तीनों फाइल के ऊपर हम अभी encrypt करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे साइफर कमांड देना है। साइफर के बारे में हम बता दिए थे कि साइफर जो है कोई भी डिजिटल फ्रॉड या हैकर्स को बचाने के लिए हम लोग साइफर का कमांड यूज़ करते हैं। इसका पांच तरीके से है, इसके आने वाले वीडियो में हम इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। तो यहाँ पे हम टाइप करेंगे cipher, C I P H C I P H E R. फिर यहाँ पे हमें स्पेस देना है। स्पेस देने के बाद फिर हम फॉरवर्ड स्लैश देंगे। फॉरवर्ड स्लैश के बाद हम ई देंगे, ई यानी कि इंक्रिप्टेड। यहाँ पे मैं कैप्स में बना दे रहा हूँ इंक्रिप्टेड। और यहाँ पे इंक्रिप्टेड जैसे ही हम लिखेंगे यहाँ पे एंटर करेंगे।
दोस्तों आप यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे लॉक का सिंबल आ गया, यहाँ पे भी आ गया और यहाँ पे आ गया, यानी कि मेरा इसमें इस फोल्डर के अंदर माई फाइल के अंदर जो था मेरा A S D M P four करके एक फाइल था, तो ये यहाँ पे ओके आ रहा है, यानी कि इसको इनक्रिप्टेड ये हो चुका है। स्कोप वर्सेस अचीवमेंट, तो ये भी मेरा आ चुका है ओके। और यहाँ टिप एंड ट्रिक्स का जो लोगो है ये भी ओके हो चुका है, यानी कि इसको हम यहाँ पे मिनिमाइज़ करते हैं। ये मेरा फाइल जो है अभी encrypt हो चुका है। ये मेरा यहीं पे ही खुलेगा क्योंकि मेरा अपने सिस्टम में ही है। अगर किसी को कॉपी करके मेरा कॉपी करके ले ले या तो फिर हैक करके मेरे सिस्टम में ले लेगा अपने सिस्टम में, तो ये खुलेगा नहीं। तो हम अभी इस चीज़ को देखेंगे कि कैसे इसको किया जाता है। तो इसको मैं पूरा क्लोज़ कर देता हूँ। मेरा यहाँ पे फोल्डर है, इस फाइल के अंदर माई फाइल्स के अंदर फोल्डर आप देख सकते हैं। इसको हम क्या करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और सेंड टू पेन ड्राइव, यहाँ पे पेन ड्राइव है या तो मैं कॉपी कर लेता हूँ और दिस पीसी के अंदर जाता हूँ। मेरा जो यूएसबी ड्राइव है लगा हुआ यहाँ पे बत्तीस बत्तीस जी बी का अट्ठाईस जी बी का शो हो रहा है। तो यहाँ पे जो पहले से फाइल है इसको हम डिलीट कर देते हैं और अभी जो फाइल मैं लाया हूँ यहाँ पे और इसको मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा वही फाइल कॉपी होकर पेस्ट हो चुका है। इसको हम क्लोज़ करेंगे और रिमूव करेंगे, दूसरा सिस्टम में हम इसको यूज़ करेंगे। दूसरा मेरा एक सिस्टम है, उस सिस्टम में इस पेन ड्राइव को हम यूज़ करेंगे। सेफली रिमूव हो रहा है। इसके बाद हम दूसरा सिस्टम में आते हैं जो कि मेरा ही पास यहीं पर ही है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं दूसरा सिस्टम में वो पेन ड्राइव को लगा लिया हूँ। तो जैसे ही पेन ड्राइव रीड होता है यहाँ पे हम दिस पीसी में जाएंगे तो फिर बाय डिफ़ॉल्ट तो वो खुलेगा नहीं, क्योंकि हम इस सिस्टम में सारा चीज़ को बंद करके रखे हैं, कोई भी चीज़ खुलेगा नहीं। जैसे अब यहाँ पे आप देख सकते हैं आ गया, रीड कर लिया है ये। और यहाँ पे मैं पेन ड्राइव लगा दिया था। यहाँ पे मेरा फाइल्स भी है। ये तीनों फाइल को हम अब यहाँ पे देख सकते हैं लॉक लगा हुआ है, यानी कि encrypt किया हुआ है। और इस चीज़ को हम यहाँ पे डबल क्लिक करके ओपन करेंगे। अब यहाँ पे देख सकते हैं माई जो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में से ये खुल चुका है, लेकिन यहाँ पे ये क्रॉस सिंबल दिखा रहा है, तो यानी कि इसका अभी खुलना मुमकिन है ही नहीं। और ये एक्सेल शीट वाला भी देख लेते हैं ये काम कर रहा है कि नहीं। एक्सेल शीट जो है, जो प्रेजेंट फाइल का जो है सपोर्टिंग फाइल खुल जाएगा। Software Excel can not open file, file का नाम है because the file format और file extension is not valid, verify that. ये अभी वही एरर दिखा रहा है ताकि ये encrypt किया हुआ है। तो दोस्तों अभी इस चीज़ को फिर यहाँ पे encrypt हो चुका है, लेकिन ये चीज़ को वो कभी भी खोल नहीं पाएंगे जब तक जो सिस्टम में चला था उस सिस्टम में अगर नहीं खुला था। तो इसको हम यहाँ पे क्लोज़ करेंगे और क्लोज़ करने के बाद यहाँ से हम पेन ड्राइव को रिमूव कर देते हैं।
रिमूव करने के बाद फिर हम आ जाएंगे अपने पुराने सिस्टम में जहाँ पे हम इसको लगाए थे। और यहाँ पे देख रहे हैं पेन ड्राइव मेरा डायरेक्ट ओपन हो चुका है। और अगर हम इस लोगो को एक बार ओपन करते हैं मेरे ही सिस्टम में, तो आप यहाँ पे देखिएगा कि वो मेरे सिस्टम में यहाँ पे प्रीव्यू होगा। तो इसको हम क्लोज़ करेंगे और ये जो encrypt किया हुआ है इसको हम decrypt करेंगे अभी। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको मैं ऊपर कर लेता हूँ और जो कमांड प्रॉम्प्ट में हम लोग दिए थे साइफर, याद रखिएगा दोस्तों मैं यहाँ पे स्मॉल में दिया था इसलिए वो लिया नहीं था, यहाँ पे हम कैप्स में ही दिए हैं सारा चीज़ को। तो फिर हम वही टाइप करेंगे अभी, cipher C I P H E R, फिर से स्पेस देंगे, फॉरवर्ड स्लैश और डी, डी यानी कि डिक्रिप्टेड, decrypt करेगा इस चीज़ को। हम यहाँ पे फिर एंटर करेंगे। जैसे हम यहाँ पे एंटर करेंगे तो ये फिर से वही ओके कर दिया है, यानी कि आप तीनों फाइल का यहाँ पे ओके ओके आ चुका है, यानी कि decrypt हो चुका है। ये मेरा पेन ड्राइव का है, इसको हम क्लोज़ कर देते हैं क्योंकि ये जो खुला हुआ है ऑटोकैड, ये आप देख सकते हैं सी डेस्कटॉप माई फाइल्स के अंदर है, मैं पेन ड्राइव में नहीं खुला हूँ। और यहाँ पे जो है ये आप देख सकते हैं यहाँ पे टिप्स एंड ट्रिक का जो है वो जो encrypt का जो लोगो था वो अभी हट चुका है, अभी decrypt हो चुका है। यही सेम चीज़ आप अभी अपने अपने फाइल्स के ऊपर भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट सेक्शन में अपना राय ज़रूर दीजिए और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you दोस्तों।